Hey viewers, welcome back my channel Stree struggle. कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग। मॉर्निंग का टाइम है, सुबह के बजे है छः और मैं आ गई हूँ किचन में। यहाँ पर मैं लंच और ब्रेकफास्ट दोनों की तैयारी कर रही हूँ और आज बच्चों के लिए बनाऊँगी पास्ता, क्योंकि बच्चे कई दिन से बोल रहे थे कि मम्मा पास्ता बना दो स्कूल में ले जाने के लिए। हालांकि आज बेटे की जो है स्कूल का ऑफ है और बेटी स्कूल जाएगी, लेकिन बाद में ऐसा हुआ कि बेटी भी स्कूल में नहीं जा पाई। बेटी को भी जो है रेडी कर दिया था, लंच पैक सब चीज़ें कर दी, लेकिन उसको बाद में जो है पेट में बहुत तेज़ पेन होने लगा और उसके बाद जो है वो स्कूल में नहीं जा पाई। फिर मैंने ही उसको मना कर दिया कि ठीक है तुम मत जाओ। और जैसे वो स्कूल में मैंने नहीं भेजा, उसके थोड़ी देर बाद ही उसको जो है वोमिटिंग हो गई थी। अच्छा ही हुआ कि उसको उसको स्कूल में मैंने नहीं भेजा है। पता नहीं क्या हुआ है, मतलब कि बच्चे जो है मेरे दोनों बच्चे अब काफ़ी टाइम से बिल्कुल भी ठीक नहीं रह रहे हैं। कभी कुछ हो जाता है तो कभी कुछ हो जाता है। और ये पास्ता वगैरह भी मैं बहुत कम बनाती हूँ। आज मैं काफ़ी दिनों बाद जो है बना रही हूँ, क्योंकि बच्चों का कुछ भी खाने का मन नहीं होता, तो उन्हें भी लगता है कि थोड़ा सा कुछ चेंज हो जाए, चटपटा सा खाने का लगता है, तो इसलिए आज मैंने बनाया है। नहीं तो मैं ये सब चीज़ें बहुत ही कम बनाती हूँ, अवॉइड ही करती हूँ, क्योंकि नुकसान ही करती है। और बेटी को जो है फिर पेट में दर्द हुआ, तो इस वजह से जो है मेरा डिस्टर्बेंस भी हो गया था काम को लेकर। लेकिन फिर भी जो है मैंने थोड़ा किया, जल्दी जल्दी करना तो होता ही है, क्या करें, क्योंकि अकेली हूँ, घर पर कोई और दूसरा है नहीं हेल्प के लिए, तो सब कुछ अकेले ही संभालना होता है। अच्छा, मुझे बहुत सारे कमेंट्स इस तरीके के आते हैं कि दीदी आपके हस्बैंड तो बहुत ज़्यादा सपोर्टिव है और हमारे हस्बैंड ऐसे नहीं हैं और वो हमें सपोर्ट नहीं करते हैं। तो मैं आप लोगों से एक ही बात कहना चाहूँगी कि हाँ, मैं मानती हूँ कि चलो मेरे हस्बैंड सपोर्टिव हैं, मुझे सपोर्ट करते हैं, लेकिन जब भी कोई फर्स्ट स्टेप उठाना होता है ना, वो हमें खुद ही उठाना होता है। मेरे हस्बैंड सपोर्टिव हैं, मेरा साथ देते हैं, लेकिन जो मैंने अपने फ्यूचर के बारे में अब जो मैंने ये डिसीज़न लिया है कि मुझे पढ़ाई करनी है और लाइफ में कुछ अचीव करना है, तो वो मेरा खुद का डिसीज़न है। उन्होंने उसमें मेरा साथ दिया है, लेकिन उसके लिए जो है सजेशन मेरा ही था, पहला सजेशन मेरा था। उसके बाद वे मेरा साथ दे रहे हैं, वो एक अलग चीज़ है, उनके उसके लिए मैं उनका thank you कहना चाहूँगी। लेकिन आपको भी अपनी लाइफ में कभी कुछ भी करना पड़ेगा तो उसके लिए फ़र्स्ट स्टेप आपको ही लेना पड़ेगा, क्योंकि जब तक आप अपने बारे में नहीं सोचोगे, अपने लिए स्टेप नहीं लोगे, तो दूसरे बंदे भी आपके लिए जो है नहीं सोचेंगे और आपका साथ नहीं देंगे। इसलिए सिर्फ लोग तसल्ली दे सकते हैं, लेकिन ज़िंदगी की लड़ाई, ज़िंदगी की जंग खुद ही लड़नी पड़ती है। आगे हम चलेंगे तब पीछे जाकर वो कहीं चलेंगे। और कई बार मुझे ऐसे कमेंट्स भी आते हैं कि दीदी हमारे परिवार परिवार वाले जो है सपोर्ट नहीं करते हैं, तो हम क्या करें, हम कैसे पढ़ें, कैसे आगे बढ़ें।
आप कुछ सजेशन दीजिए। तो मैं आपको सिर्फ यही सजेशन देना चाहूँगी कि अगर अपनी लाइफ में आप कुछ करना चाहते हैं तो उसमें आपको अपना हंड्रेड परसेंट देना पड़ेगा, आपको मेहनत करनी पड़ेगी। जब आप मेहनत करोगे, हो सकता है आपकी मेहनत को देखकर आपके परिवार वाले भी आपका साथ देने लग जाए। अब ये तो होगा नहीं कि आप मेहनत नहीं करोगे तो फिर उनको भी दिखाई नहीं देगा कि आप क्या कर रहे हो, कितने एफर्ट डाल रहे हो अपनी स्टडी के लिए घर के कामों के साथ साथ। जब तक आप एफर्ट नहीं लगाओगे, हंड्रेड परसेंट नहीं दोगे तो उनको भी नहीं दिखाई देगा। अगर आप पूरी मेहनत करोगे, घर के काम के साथ साथ आप पढ़ाई में भी लगे हुए, फालतू का इधर उधर आप टाइम वेस्ट नहीं कर रहे हो, तो मुझे नहीं लगता कि परिवार वाले सपोर्ट नहीं करेंगे। परिवार वाले शायद, शायद कहूँगी मैं, शायद फिर सपोर्ट करेंगे, क्योंकि उन्हें भी लगेगा कि आप कितनी मेहनत कर रहे हो। और अभी आप लोगों को जैसे कि पता ही है कि मैंने एन सी ई आर टी से शुरू किया है, तो आप लोगों ने कितना किया है आप भी मुझे बताना। आज की पढ़ाई मेरा थोड़ा डिस्टर्ब हुई है, जैसे कि मैंने बताया कि मेरी बेटी को जो है पेन हो गया था तो वो स्कूल भी नहीं गई थी, तो इस वजह से जो है मेरी पढ़ाई कम हो पाई थी। व्लॉग भी मैंने कम ही शूट किया था, लेकिन जितना हो पाया वो मैंने किया। फिर शाम के टाइम मेरी बेटी को आराम लग गया था, तो फिर उसको भी मैंने पढ़ने के लिए बैठा दिया था और ख़ुद भी जो है मैं पढ़ने के लिए बैठ गई थी। फर्स्ट स्लो स्लॉट में जो है मैंने सेकंड चैप्टर किया था अपना ज्योग्राफी का, और अब मैं यहाँ पर हिस्ट्री वाला कर रही हूँ फर्स्ट चैप्टर। और आप लोग मुझसे बहुत बार कमेंट्स करते हो कि दीदी आप RO के लिए और Uppcs के लिए जो है बुक बताइए, तो मैंने बुक वैसे बता रखी है, प्लेलिस्ट में वीडियो पड़ी है, लेकिन फिर भी जब आप इतना कह रहे हो तो मैं नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करूँगी किसी भी वीडियो में जो है आप लोगों को बुक लिस्ट शेयर कर दूँगी। वैसे मैं बहुत बार आप लोगों को बता चुकी हूँ, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर भी देख सकते हो। तो I hope आज का वीडियो आपको छोटा सा पसंद आया हो। अगर पसंद आया हो तो लाइक करना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना। आपसे फिर मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए bye bye and take care, और अपनी स्टडी कंटिन्यू करते रहिए।